Hello dear friends, welcome to this video. स्वागत है आप सभी का। और इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि हमारी स्क्रीन पर एक क्रिएटिव है जो काफ़ी काफ़ी अच्छा लग रहा है, अट्रैक्टिव लग रहा है, फैंसी लग रहा है। उसके ऊपर जो फॉन्ट है एआई कंटेंट मास्टरी जो लिखा हुआ है, काफ़ी सुंदर तरीके से लिखा हुआ है। तो मैं सोच रहा था कि इस फॉन्ट को कैसे बनाया जाए। मेरे दिमाग में अगर आ सकता है तो किसी के भी दिमाग में आ सकता है कि इस तरह का फैंसी फॉन्ट अपने canva में कैसे बनाया जाए, क्योंकि हम लोग इतने ज़्यादा टेक्निकल नहीं हैं और हमें canva में ही बनानी है इमेज, तो ये कैसे बनाया जाए। तो सबसे पहली बात तो मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं कि जो भी इमेजेस आप canva से बनी हुई देखते हैं, ज़रूरी नहीं है कि वो सारे फॉन्ट canva से ही बने हों, ऐसा बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। उसके लिए सबसे पहले तो मैं आपको canva में बना के दिखाता हूँ, फिर मैं आपको एक बढ़िया सा टूल बताऊँगा कि वहाँ से आप बढ़िया बढ़िया से फॉन्ट बनाकर और canva में लाकर लगा सकते हो, राइट। तो ये वीडियो आपको पूरा देखना है, तभी इस वीडियो का जो पूरा वैल्यू है आपको मिलने वाला है, राइट। तो पहले तो canva में बनाने की कोशिश करते हैं, और मैंने कोई प्रिपरेशन नहीं की है, कोई भी तैयारी नहीं की है, ठीक है। तो मैं बिल्कुल स्ट्रगल करते हुए बनाऊंगा, और क्योंकि मैं स्ट्रगल करते हुए बनाऊंगा तो बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा, राइट। तो are you ready? Type ready in the comment section. तो चलिए canva खोल लेते हैं। हमारे यहाँ पर हमें क्रिएट अ डिज़ाइन पर क्लिक करना है और कोई भी कस्टम साइज़ ले लेते हैं। कस्टम साइज़ लेते हैं 1920 और 1080, HD वाला डिज़ाइन है ये। और मैं अपने जो फ़ोटो को थोड़ा सा यहाँ पे छोटा कर देता हूँ। कैसे होगा भैया, छोटा हो जा। तो ये मैंने अपने आप को छोटा कर दिया। अब इस जो डिज़ाइन है इसमें हम एक एआई का फ़ोटो लेने की कोशिश करते हैं। अगर ऐसा मिल जाए डिट्टो तो फिर बात ही क्या है। एआई, तो एआई का कोई फ़ोटो अगर मिलेगा हमें तो ले लेते हैं। एआई फिंगर, एआई फिंगर का कोई फ़ोटो है भाई? तो एआई रोबोट हैंड ऐसे करके डाल देते हैं, एआई रोबोट हैंड। थोड़ा सा यार मेहनत तो करनी पड़ती है, देखो ऐसा नहीं कि बिल्कुल मेहनत नहीं करनी पड़ी, ढूंढना तो पड़ेगा ना, मतलब बिल्कुल अचानक थोड़ी मिल जाएगा। तो ये हमें एक एआई का जो है हैंड मिल चुका है, ये बहुत अच्छी बात है। तो ये बिल्कुल मिलता जुलता ही है, हैंड ही चाहिए था हमें एआई का, वो मिल गया है। अब हमें लिखना है एआई कंटेंट, जो लिखा तो हुआ है और हम इसको आसानी से लिख सकते हैं। तो एक तो फॉन्ट मैच कराने की बात है कि कौन सा फॉन्ट है, तो उसके लिए एक ट्रिक है, उसको हम फटाफट से एक स्क्रीनशॉट ले लेते हैं यहाँ से ऐसे, तो ये ले लिया हमने। उसके बाद एक नई टैब में जाएंगे और यहाँ टाइप करेंगे what's the font. What the font पे जाएंगे और यहाँ पर हम अपने फ़ॉन्ट को अपलोड करेंगे। ये एक वेबसाइट खुली है, बहुत सारी वेबसाइट है बट एक खुल गई है, बहुत है। अब यहाँ पर हम उस फ़ॉन्ट को अपने को अपलोड करेंगे जो हमने वहाँ से स्क्रीनशॉट लिया था, अपलोड कर दिया है। अब ये फ़ॉन्ट को आइडेंटिफाई कर रहा है, समझने का प्रयास कर रहा है और पूछ रहा है कि आ, कौन से पार्ट का, तो मैंने कंटेंट वाले का, दोनों फ़ॉन्ट सेम है, पूछ रहा है कौन से कौन से फ़ॉन्ट को पहचानने के लिए आप बोल रहे हो हमें। तो इसने काफ़ी हद तक पहचान लिया है। लूनाटिका डिस्प्ले, ये फ़ॉन्ट है लूनाटिका डिस्प्ले। एक है एस्पायर स्मॉल कैप्स ऑब्लिक। तो थोड़ा मैच करने की कोशिश करते हैं कि ये कौन सा फ़ॉन्ट है। तो यहाँ चलते हैं A I content C O N T E N T, और जो हम लेकर आए हैं वो कौन सा है, तो देख लेते हैं थोड़ा सा मैच करके। तो ये दोनों ही मैच कर रहे हैं वैसे, एस्पायर स्मॉल कैप्स ऑब्लिक ज़्यादा मैच कर रहा है। तो canva में जाएंगे, फटाफट से यहाँ पर लिखेंगे हम A I content, A I content. अब हमारे इसमें सब कैपिटल में है तो हम भी अपना कैपिटल में लिखेंगे, राइट, ए आई कंटेंट सब लिख दिया हमने कैपिटल में। और अब हमें फ़ॉन्ट ढूंढना है canva के अंदर। तो इसने बता तो दिया कि कौन सा फ़ॉन्ट है, बट हमें अब ढूंढना भी तो पड़ेगा कि वो canva में है या नहीं है। तो यहाँ पर ढूंढते हैं फ़ॉन्ट canva में इनाल्डो, इनाल्डो, इनाल्डो तो canva में नहीं मिला। एस्पायर डालते हैं, एस्पायर, एस्पायर भी नहीं मिला। तो बहुत सारे फ़ॉन्ट हैं जो canva में नहीं मिलते, राइट। हाइपर स्पेस डालते हैं, हाइपर स्पेस, हाइपर स्पेस भी नहीं है। स्टीरियो डालते हैं, स्टीरियो, स्टीरियो भी नहीं है। तो ऐसा होता है कि canva में फ़ॉन्ट नहीं मिलते। तो ऐसा नहीं है कि canva में कोई फ़ॉन्ट नहीं है तो आप उस फ़ॉन्ट को फ़ॉन्ट को जो है ला नहीं सकते। canva में आप कोई भी फ़ॉन्ट इंपोर्ट भी कर सकते हैं, ये बात मैं आपको बता रहा हूँ, अभी करके नहीं दिखा रहा हूँ। बट यहाँ पर हमें कुछ टी टी सुपर मोलोट ये वाला फ़ॉन्ट तो मिल गया है। तो टी टी सुपर मोलोट को लेते हैं तो ऐसा दिखता है, ऐसा दिख रहा है, ऐसा दिख रहा है, ऐसा दिख रहा है। तो ये मतलब फॉन्ट तो बिल्कुल मैच नहीं हुआ हमारा, बट मतलब कहने का मतलब ये है कि फीलिंग तो आ ही रही है। तो हमारा फॉन्ट को मैच कराने का ज़्यादा पर्पज़ नहीं था इस वीडियो में। हमारा पर्पज़ है कि ये जो चमक जैसी आ रही है इस इस फॉन्ट पे जो चमक जैसी आ रही है, ऐसा लग रहा है जैसे चांदी का है ये, और इसमें ब्लैक कलर का कुछ बीच में आ रहा है शेडो टाइप का, वो चीज़ कैसे लेकर आनी है वो इम्पोर्टेंट है, राइट। तो एक तो ये हो गया। अब इसका कलर हमें करना है वाइट, तो इसका कलर सबसे पहले वाइट कर लेते हैं। तो वाइट करेंगे तो ऐसा वाइट आएगा। तो यहाँ से तो बिल्कुल मैच नहीं कर रहा है, इसमें तो चांदी जैसी है। अब चांदी जैसी लाने के लिए ये जो पीछे इमेज है इस पर क्लिक कीजिए, एडिट फ़ोटो कीजिए, एडजस्ट पर जाइए और ब्राइटनेस को थोड़ा सा कम कीजिए। इतनी कम की जो फॉन्ट है वो हमारा ऊपर दिखने लगे। जैसे इसमें भी या तो उन्होंने कुछ अलग से लगाया है, अगर इसको आप ऐसे नहीं करना चाहते तो इसका एक ट्रिक है, यहाँ पर एक जाइए आप ट्रांसपेरेंट ग्रेडियंट लीजिए, ट्रांसपेरेंट ग्रेडियंट, ये ब्लैक वाला ग्रेडियंट ले लिया हमने और इसको यहाँ पर हम सेट कर सकते हैं इस तरीके से। तो अब जो ये नीचे वाला कलर है हमारे फॉन्ट का वो निकल के आ गया ऊपर, इस तरीके से आप कर सकते हैं, ठीक है जी। तो अब हमारा जो फॉन्ट है ऊपर निकल के आ रहा है, बट अभी भी ये चांदी जैसी फीलिंग नहीं दे रहा है, राइट। ये जो बीच में हल्का सा ब्लैक ब्लैक कर दिया है फॉन्ट के बीच में, इससे बिल्कुल चांदी जैसी फीलिंग उसकी हो गई है, जो कि अभी हमारे वाले की नहीं हुई है। तो बड़ा आसान है, चिंता मत करो, हम करके दिखाएंगे आपको, कोशिश तो कर ही रहे हैं हम, राइट। तो अब हमें ग्रेडियंट लेना है यहाँ से, ट्रांसपेरेंट ग्रेडियंट। ग्राफिक्स में जाएंगे और ऐसा ग्रेडियंट ढूंढेंगे जिसका कलर चेंज हो सकता हो, पहली बात तो। दूसरी बात, टू साइड ग्रेडियंट हो, दोनों तरफ हो, ऐसा कोई ग्रेडियंट ढूंढने की कोशिश हम करेंगे। ये एक मिला है, ये यही चाहिए था। इसका नाम क्या है ग्रेडियंट का? ब्लैक सर्कुलर ब्लर शेडो, यही चाहिए था। अब इससे हमारा काम जो है हो जाएगा। आप देखिए कैसे होगा, इससे हो जाएगा हमारा सारा काम। ये देखिए, इसको छोटा कर लेते हैं, इसको यहाँ लगाएंगे तो देखो अब हल्की सी चांदी जैसी फीलिंग आपको आने लगी है, राइट। बट इसमें क्या हो रहा है इस फॉन्ट में और हमारे वाले में कि हमारी वाली जो ब्लैक शेडो है वो इधर उधर भी भाग रही है, बट इनकी नहीं भाग रही है। तो उसके लिए हम कलाकारी क्या करेंगे, अब हमें थोड़ी सी मेहनत, देखो मेहनत तो भैया करनी पड़ती है, जब पैसे कमाने हैं किसी क्लाइंट से आप पैसे लोगे तो मेहनत तो आपको करनी पड़ेगी। और जिस तरह का मैं काम आपको इस वीडियो में सिखा रहा हूँ, ये काम जो है एक क्रिएटिव बनाने का कम से कम दो हज़ार रुपये, कम से कम दो हज़ार रुपये। बच्चों का खेल नहीं है ये, ठीक है, बहुत मेहनत लगती है, दिमाग लगता है। तो ये इसको छोटा करेंगे शेडो को और इसको यहाँ मतलब लगाएंगे तो ये ज़्यादा छोटा हो गया। इसको ऐसे भी छोटा किया जा सकता है दोस्तों, तो डरने की बात नहीं है बिल्कुल भी। और इसको ऐसे किया जाए और इसको ऐसे किया जाए। आप देख रहे हैं आप, तो अभी भी ये मज़ा नहीं दे रहा है। अब इसको थोड़ा सा ऐसे करना पड़ेगा, देखिए ऐसे, तो बट वो फिर वो फीलिंग नहीं देगा। चलिए इसको ऐसे भी किया जा सकता है, मतलब एक ट्राई किया जा रहा है पर वो फिर फीलिंग नहीं आ रही है, सॉरी फॉर that. अच्छा, इसको थोड़ी देर साइड में रखते हैं, कुछ और ट्राई करते हैं। एक हमने लाइन ले ली यहाँ पे, ट्राई मतलब मैंने बोला था ना मैं बिल्कुल स्ट्रगल करते हुए दिखाऊंगा आपको। तो लाइन ले ली हमने, लाइन ले तो ली हमने, ठीक है, बट इस लाइन का करेंगे क्या हम, ये हम देखने का जो प्रयास है वो कर रहे हैं। ये लाइन ले ली हमने, इस लाइन का कलर करेंगे हम ब्लैक। उसके बाद क्या करेंगे, इसका हम ट्रांसपेरेंसी जो है बढ़ा देंगे। उससे वो फीलिंग नहीं आई पर जो आनी चाहिए थी। तो लाइन वाला जो आइडिया है हमारा वो कैंसिल, लाइन वाला आइडिया कैंसिल। एक बार इस पर फिर से गौर फरमाते हैं, तो देखने का कोशिश करते हैं कि इन्होंने क्या-क्या किया है। तो ए में ऐसे है, एन में ऐसे है, एन, अच्छा इन्होंने भी नहीं, इन्होंने कुछ तो चालाकी की है। चलो भाई, इनके पास तो भाई और भी टूल्स होंगे, एडोबे है, फोटोशॉप है, बहुत सारे टूल होते हैं, तो उनसे भी काम चल सकता है, बट अपना हम चला के ही छोड़ेंगे काम आज। चलिए फटाफट से फिर ये वाला जो आइडिया मेरे दिमाग में आया था ये बढ़िया से काम करेगा। तो इसको सेंटर में रखते हैं और ऐसे करते हैं, थोड़ा और बड़ा करते हैं इसको, और इसको थोड़ा सा छोटा करेंगे, इसको, इसको ऐसे। ये हो गया हमारा ए। अब हम जाएंगे दूसरी तरफ और इसको ऐसे करेंगे, इसको यहाँ रखेंगे। ये हो गया हमारा ए। आ रही, आ रही है ना चांदी वाली फीलिंग।
देखो आ रही होगी अब आपको, अब देखो आने लगी ना चांदी वाली फीलिंग। ये जो शेडो दिया गया है बीच में, इससे आपकी चांदी वाली फीलिंग जो है आ चुकी है। ये बहुत बारीक काम है, बहुत ही संभल के और आराम से करना पड़ेगा। और इसकी जो ट्रांसपेरेंसी है वो भी कम ज़्यादा की जा सकती है, बट जितनी फ़िलहाल है उतनी एकदम परफेक्ट है। ठीक है, तो इसको फटाफट से कॉपी करते जाओ, पूरा देखना, एंड में बोनस बढ़िया वाला देके जाने वाला हूँ मैं आपको। ठीक है, बहुत सुंदर सा गिफ्ट मैं, जिससे कि यहाँ तो हम मेहनत कर रहे हैं बट उससे आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। बट मैं दोनों चीज़ें क्यों सिखा रहा हूँ, कई बार चीज़ें आपको मैनुअली करनी पड़ती हैं और कई बार स्मार्ट काम भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसको और बड़ा करना पड़ेगा तभी ये सेट हो पाएगा। उसके बाद इसको हमें यहाँ लगाना है ना, इसको थोड़ा सा दे यहाँ लगा दिया हमने। फिर इसको हमें यहाँ लगाना है। बताइए क्या कहते हैं। अब उसने क्या किया है, ई में पूरे में फैला हुआ है, ई में हमारा ई में पूरे में नहीं फैला हुआ है, तो इनका ई में पूरा फैला हुआ है। तो ई के लिए हम क्या करेंगे, इसको दोबारा से कॉपी करेंगे, यहाँ लगाएंगे, फिर कॉपी करेंगे और इसको यहाँ लगाएंगे, बट उनके ई में थोड़ा कम फैला हुआ है। ठीक है, और भी ट्रिक लगाई जा सकती है, इसको और अच्छा किया जा सकता है, और उसको फिर हम यहाँ लगाएंगे। अब अगर आप देखें तो हमारा फॉन्ट भी हल्का सा लग रहा है चांदी जैसा, थोड़ा और इसको फिनिशिंग की जाएगी, पॉलिश की जाएगी तो हो जाएगा और अच्छा ये, बट अभी हमारा काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये नहीं कह सकते कि चांदी वाली फीलिंग बिल्कुल नहीं आ रही है, आ रही है, सिल्वर फीलिंग आ रही है जैसे कि डिज़ाइनर कंटेंट हो, बट फिनिशिंग में थोड़ा सा दिक्कत है, तो उसको ठीक करने की कोशिश करते हैं अभी। तो ये इमेज हमारी बनके तैयार हो गई है और इसको हम पूरा यहाँ से ग्रुप करेंगे, इसको हम थोड़ा सा बड़ा करेंगे, इस तरीके से कर लिया। अब जो नीचे वाली इमेज है इसको हम डाउनलोड करेंगे as a PNG, PNG download कर लेंगे नंबर टू वाली इमेज को, जिसमें हमने एआई कंटेंट लिखा हुआ है, इसको हम डाउनलोड करेंगे। ठीक है जी, इसको हमने डाउनलोड कर लिया। डाउनलोड करने के बाद इसको अपलोड करेंगे कैनवा में दोबारा से। देखो मैंने शुरू में बोला था स्ट्रगल कर रहा हूँ मैं भी, मतलब मेरे दिमाग में आया, मैंने सोचा मैं भी करता हूँ और आपको भी दिखाता हूँ। तो अब ये इमेज मैं यहाँ पे अपलोड करके ले आया हूँ। अब देखने में दोनों सेम लग रही हैं, बट ये इमेज है ये वाली, और ऊपर वाली जो है हमारे अलग अलग एलिमेंट्स हैं जहाँ पर हमने उनको बनाया है, बट नीचे वाली क्या है, इमेज। तो ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर कर लो आप अपने। अब इस नीचे वाली जो इमेज हम अपलोड करके लाए हैं, हम जाएंगे एडिट फोटो पे और मैजिक स्टूडियो में बैकग्राउंड रिमूवर है, तो बैकग्राउंड को रिमूव करवाएंगे। जो भी बैकग्राउंड था उसको रिमूव करेगा। तो क्या करेगा कि ई के आगे जो हल्का सा एक्स्ट्रा ब्लैक था उसको भी ये हटा देगा, और जैसी हमारी उम्मीद थी उसने जो है इसको ई के आगे जो एक्स्ट्रा ब्लैक था उसको हटा दिया है। ठीक है, तो अब ये इमेज हमारी यहाँ से हम उठाएंगे और इसको यहाँ लगाएंगे, देखिए यहाँ लगाएंगे। अब आप देखोगे कि ये जो फॉन्ट है बिल्कुल बिल्कुल चांदी जैसी फीलिंग दे रहा है, लग रहा है कोई स्पेशल फॉन्ट है, मेहनत तो की गई है। अब उससे मैच करके देखते हैं, देखिए यहाँ पर, ठीक है, पीछे वाला हमें अपना थोड़ा सा और डार्क करना पड़ेगा तभी जो है बात बनेगी। पीछे वाला और डार्क कर लेते हैं हम। अब एकदम निखर के आ रहा है, अब लग रहा है बिल्कुल चांदी जैसा फीलिंग जो है हमारी आ रही है। जो इसमें आ रही थी चांदी वाली वही इसमें आ रही है। अब इसमें ए के पीछे ग्लिटर लगा हुआ है जिसकी वजह से थोड़ा ज़्यादा अच्छा लग रहा है, तो हमें भी अपने के पीछे ग्लिटर लगाना है, ग्लिटर। तो किस तरह का है ये, स्टार है, स्टार लगा देते हैं, स्टार। तो ये स्टार है, ये वाला मिल गया, ये वाला इन्होंने लगाया है अपने ए के पीछे, तो हम भी इसको लगाएंगे अपने ए के पीछे। थोड़ा छोटा करके लगाया है इन्होंने, हम भी छोटा करके ही लगाने वाले हैं। पोजीशन इसको देंगे बैक, ठीक है जी। अब आप देख सकते हो कि ऑलमोस्ट सेम फीलिंग हमने ला दी है अपने इसमें, एआई कंटेंट सेम फीलिंग लेकर आ चुके हैं हम। इसमें चांदी जैसी फीलिंग आ रही है, इसको और अच्छा किया जा सकता है ऑफ कोर्स। अब जिसने बनाया है वो डिज़ाइनर है, फ़ोटोशॉप वाला कोई काबिल कलाकार है, उसने पता नहीं कितने रुपए लिए हैं इसके, पाँच छः सात आठ हज़ार रुपये लिए हैं एक क्रिएटिव के भाई साहब। और हम आपको सिखा रहे हैं, बट आपको दो हज़ार रुपये से कम इस तरह के क्रिएटिव के नहीं लेने जहाँ इतना बारीक काम आपको करना हो। आप तो नॉर्मल फ़ॉन्ट लिख रहे हो तो सात सौ आठ सौ रुपये लेने हैं, बट अगर आप फ़ॉन्ट इस तरीके से कस्टमाइज़ कर रहे हो, मेहनत कर रहे हो, बारीक काम, तो ये डिज़ाइनर वाला काम हो गया। इसके लिए आपको सीधा सीधा मोटे पैसे लेने हैं। अब हमारे पास क्या बचा नीचे, उनकी इमेज में मास्टरी लिखा हुआ है, तो हम भी अपनी इमेज में मास्टरी लिखेंगे, मास्टरी मास्टरी लिख देंगे और इसके इफ़ेक्ट्स में हम हल्का सा पीछे ये ले आएंगे मास्टरी। मास्टरी का जो फ़ॉन्ट है हमारा अलग है, उनका अलग फ़ॉन्ट है, तो थोड़ा बहुत प्रयास करते हैं मैच कराने की। मीडियम इटैलिक, तो लगभग मैच है, उससे ज़्यादा की कोई ख़ास ज़रूरत नहीं है। फ़ॉन्ट्स बहुत दुनिया में अलग अलग हैं। तो हमारा ये क्रिएटिव, इनका ये है एआई कंटेंट मास्टरी और हमारा ये क्रिएटिव है एआई कंटेंट मास्टरी। तो आप देख सकते हैं काफ़ी हद तक हमने चीज़ों को मैच करा दिया है और सिल्वर वाली जो चांदी वाली फीलिंग थे वो भी आ रही है। और इनका और हमारा थोड़ा बहुत अलग इसलिए लग रहा है कि इनकी जो इमेज है वो पीछे बहुत ज़्यादा ब्लैक है और हमारी बहुत कम ब्लैक है, तो उसके लिए हम अपनी वाली को जो है और ब्लैक कर सकते हैं, सॉरी फॉर that, और ब्लैक कर सकते हैं यहाँ से, तो जो है और हमारा ठीक है। तो ये अब हमारी एकदम फीलिंग आ चुकी है। अब आप उस इमेज को देखो और इसको देखो तो ऑलमोस्ट सेम है, फॉन्ट का फ़र्क है, फॉन्ट एग्जैक्टली नहीं मिल पाया हमें, मिल जाता तो बिल्कुल वही फीलिंग आती जो आपको यहाँ पर आ रही है। तो आपने देखा इस फॉन्ट को हमने सिल्वर वाली फीलिंग कैसे दी। अब मैं आपको बोनस पॉइंट देता हूँ फटाफट से। तो यहाँ पर जाना है आपको, देना है फ्लेमिंगो टेक्स्ट, फ्लेमिंगो टेक्स्ट डालना है यहाँ पर।
यहाँ पे जाना है और यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे फ़ॉन्ट मिल जाते हैं, कोई भी फ़ॉन्ट आप यहाँ से लेकर आ सकते हो। तो जैसे मुझे यहाँ पे लिखना है ए आई कंटेंट, तो यहाँ पे मैंने ए आई कंटेंट लिख दिया। तो नीचे मेरे पास बहुत सारे फ़ॉन्ट आ रहे हैं, नेक्स्ट करके भी देख सकता हूँ मैं। कोई सा भी फ़ॉन्ट आप यहाँ से उठा सकते हो, बहुत अच्छे अच्छे फ़ॉन्ट हैं, सुपर सुपर अट्रैक्टिव फ़ॉन्ट हैं। अपने आप बना भी सकते हो आप यहाँ पे फ़ॉन्ट। यहाँ पे ज़्यादा अच्छा है फ़ॉन्ट के साथ खेलना, क्योंकि स्पेशली फ़ॉन्ट की डिज़ाइन के लिए वेबसाइट है, राइट। तो यहाँ से आप बहुत अच्छा सुंदर फ़ॉन्ट बना सकते हो। जैसे ये मिल गया सिल्वर, यही चाहिए था हमें। तो वहाँ पे तो हमने बहुत मेहनत की, बट यहाँ हमें सिल्वर चाहिए था और ये मिल गया। एडिट लोगो, और ये बहुत अच्छा लगेगा अब अब आप देखना। तो ये सिल्वर मिल गया, लोगो टेक्स्ट सिल्वर है। फॉन्ट का साइज़ हम बड़ा छोटा कर सकते हैं यहाँ से, उसको यहाँ बड़ा छोटा करने की ज़रूरत नहीं है, वो कैनवा में भी कर सकते हैं हम, ठीक है। और फॉन्ट अगर हमें यहाँ से चेंज करना हो तो कोई सा भी फॉन्ट ले सकते हैं, जैसे हम एथनोसेंट्रिक लेना चाहते हैं, ठीक है। तो वहाँ सिल्वर बनाने में बहुत टाइम लगा था, बट यहाँ सिल्वर बड़ा आसानी से बन रहा है, ठीक है। एथनोसेंट्रिक फॉन्ट ले लिया हमने। अब ग्रो साइज़ कुछ करना नहीं है, लेटर स्पेसिंग बढ़ानी है थोड़ी सी हमें, तो लेटर स्पेसिंग बढ़ा दी हमने। लेटर स्पेसिंग में कह रहा है कि पेड होना चाहिए, तो जी घटा दी हमने। अभी पेड करने के मूड में नहीं है हम इसको, तो घटा दी हमने। चलो लेटर स्पेसिंग की कोई ख़ास ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो कस्टमाइजेशन नहीं कर सकते कुछ खास फ्री वाले में, अगर पेड ले लोगे तो वो भी हो जाएगा। कलर पैटर्न ग्रेडियंट, तो जो सिल्वर जो बन के आया ना, ये ग्रेडियंट से बनकर आया है, बिल्कुल ग्रेडियंट से, राइट। तो ये यहाँ पे हो चुका है। और बैकग्राउंड हमें देना है ट्रांसपेरेंट, ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड दे दिया हमने, और इमेज, और नेक्स्ट। अब यहाँ पर हमें एक काम करना है, हम जो भूल गए बातों बातों में कि सिल्वर तो बना दिया, बट हमें यहाँ पे लिखना था, क्या लिखना था भैया हमें यहाँ पे, यहाँ पे हमें लिखना था ए आई कंटेंट। ये है दमदार चीज़। नेक्स्ट पे गए और डाउनलोड किया। अब वहाँ हमने बहुत मेहनत की थी, देखो ये यहाँ पे हमने नॉलेज यूज़ की है, नॉलेज का हमें पता था कि यहाँ से कुछ हो जाता है। वहाँ हमने क्या यूज़ किया था, गट्स, अपनी स्किल्स। यहाँ हमने क्या यूज़ किया, नॉलेज। तो अब नीचे वाले एआई कंटेंट को हम हटा देंगे और उसको हम अपलोड करके लाएंगे अपने पास यहाँ से इस तरीके से। तो ये आ चुका है, देखिए, ये देखिए, ये ये वाकई ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और ये जो ग्लिटर है उसको ए के पीछे इस तरीके से लगा दो।
तो क्या कहते हैं दोस्तों आप, मज़ेदार लगा लेसन आज का? बेहतरीन, बहुत बढ़िया। चलिए अब इतना करते करते हमारे दिमाग में एक और आइडिया आ गया, वो और बता दें फटाफट से आपको, फिर इस लेसन को आज यहीं पर हम फिनिश करेंगे। तो वो आइडिया क्या आया है वो भी देखते हैं फटाफट से। वो आइडिया है हमारा, नीचे एक पेज लेते हैं और यहाँ पर फटाफट से लिखते हैं हम ए आई कंटेंट। बिल्कुल ध्यान से देखिएगा क्या होने वाला है, क्योंकि देखिए मैं सिखाने के मूड में हूँ आपको। आप अच्छा काम करो, ज़्यादा पैसे कमाओ, यही मेरी जो है कोशिश है। तो इस बैकग्राउंड को मैंने कर दिया आपका, ये देखिए सिल्वर कर दिया, और यहाँ से मैंने ग्रेडियंट लिया, सिल्वर ग्रेडियंट। यहाँ से मैंने सिल्वर ग्रेडियंट लिया है इस तरीके से। थोड़ा सा मुश्किल तो लग रहा है, ये क्या होने वाला है समझ में नहीं आ रहा है, बट इस तरीके से हम इस सिल्वर ग्रेडियंट को यहाँ पर सेट करेंगे। नीचे कर लेते हैं सेट, बाद में ऊपर खिसका के ले जाएंगे, राइट। ये देखिए, तो ये ट्रिक्स होती हैं काम करने की, धीरे धीरे आती हैं एक्सपीरियंस के साथ। इतनी टेंशन भी नहीं लेना कि भाई क्या हो गया, हम नहीं कर पाए, टेंशन भी नहीं लेनी चाहिए। तो ये हमने लिया सिल्वर ग्रेडियंट और इसको फिर से डुप्लीकेट करके हमने यहाँ पर यहाँ पर ऐसे लगा दिया, इसको ऐसे लगा दिया, इसको ऐसे लगा दिया, राइट। तो ये सिल्वर ग्रेडियंट हमारा बनके तैयार हो चुका है। होमवर्क हमारा, इसको एक बार कॉपी करके और यहाँ पर लगा सकते हैं। समझ रहे हैं आप, देख रहे हैं मेहनत करने के बाद क्या रिजल्ट निकल के आया, कितना अच्छा लग रहा है। अब इस जो हमारा टेक्स्ट है उसको हम इसके ऊपर लेकर आने वाले हैं। इस तरीके से ले आए, और टेक्स्ट का कलर हमने करना है वाइट, वाइट, और इसकी ट्रांसपेरेंसी घटा के कर देनी है थर्टी। देखो ये एक्सपेरिमेंट है, ये वाला ये वाला काम कर जाए तो बड़ी बात है। मुझे लग नहीं रहा है काम करेगा, बट करके देख लेते हैं। दो प्रैक्टिकल तो आपने देखे, बहुत सफल थे हमारे दोनों प्रैक्टिकल, बट ये तीसरा वाला प्रैक्टिकल भी देख लेते हैं, एकदम से काम करेगा या नहीं करेगा। कर सकता है तो बढ़िया है।
ठीक है, तो रिप्लेस, फिर वही जो हमने डाउनलोड किया उसी को अपलोड करेंगे। तो एक नई इमेज बनाएंगे, जो अपलोड किया उसे यहाँ लाएंगे। मुश्किल काम करेगा क्योंकि इसके पीछे ना ज़्यादा बसड़ है, बट कर गया तो समझो फिर बात ही क्या है। अब इसको हम क्या करेंगे, बैकग्राउंड रिमूव करेंगे। नहीं किया तो ये वाला प्रैक्टिकल हमारा फेल रहा, बट ये वाले दो दो प्रैक्टिकल हमारे बहुत अच्छे रहे और ये वाला तो बहुत शानदार लग रहा है, एआई कंटेंट बड़ा सुंदर लग रहा है लिखा हुआ। तो इस तरीके से आप फ्लेमिंगो टेक्स्ट यूज़ कर सकते हो और अपना कैनवा के अंदर जो मैंने बना के दिखाया वो भी आप यूज़ कर सकते हो। तो that's all my dear friends, I hope ये लेसन आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहा होगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा क्या सीखने को मिला, कैसा लगा और कहाँ आप इसको यूज़ करने वाले हो। और अगर आप पूरा कोर्स ज्वाइन करना चाहते हो मेरा डिजिटल मार्केटिंग का, एसईओ का, कंटेंट राइटिंग, ब्लॉगिंग का, सब चीज़ों का, तो आपको जाना है डिस्क्रिप्शन में करियर बिल्डिंग स्कूल की लिंक दी गई है, उसको ज्वाइन करना है, जहाँ पर 20 से ज़्यादा कोर्सेज, लाइफ टाइम मेंबरशिप, हर हफ्ते लाइव क्लासेस के साथ सिर्फ और सिर्फ फाइव ट्रिपल नाइन में आपको मिल रहा है, राइट। चलिए नमस्कार दोस्तों, मैं आपसे मिलता हूँ अगली किसी वीडियो में। Take care, bye bye.